Gyanshree physics lecture में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आज मैं बात करने वाला हूं zone plate के बारे में। zone plate जो है वो एक ऑप्टिकल डिवाइस है। जैसा कि मैंने बताया, zone plate एक ऑप्टिकल डिवाइस है जो बेस्ड है Fresnel theory of half period zones के ऊपर में। यानी zone plate को अच्छे तरह समझने के लिए आपको Fresnel's theory of half period zones को जानना जरूरी है, जिसको मैंने पिछले वीडियो में डिस्कस किया हुआ है। एक बार उस वीडियो को देख लेंगे तो zone plate के कंसेप्ट को समझने में बहुत ही आसानी होगी। zone plate बनाते कैसे हैं? ये ना बना होता है बहुत सारे कॉन्सेंट्रिक सर्कल से, जिनका रेडियस जो होता है वो होता है proportional to square root of consecutive natural number. मतलब अगर आप सर्कल्स को मार्क करते हैं कि एक नंबर सर्कल, दो नंबर सर्कल, तीन नंबर सर्कल, then उनका जो रेडियस होगा वो होगा proportional to root over one, root over two, root over three and so on. Zone plate देखने में कुछ ऐसा होता है, जैसे देखिए यहाँ पे ये एक सर्कल है, ये एक दूसरा सर्कल है, उसके बाद यहाँ पे एक तीसरा सर्कल है, उसके बाद चौथा सर्कल है। इस तरह बहुत सारे सर्कल्स होते हैं और इनका जो रेडियस है वो है proportional to square root of consecutive natural number. अब करते क्या है, इसमें जो एरिया आपको दिख रहा है, जैसे ये एक एरिया है, फिर annular area between this two circle है, फिर ये व्हाइट वाला एनुलर एरिया बिटवीन दो नंबर सर्कल और तीन नंबर सर्कल है। इसमें करते क्या है, जो भी अल्टरनेट जो एरिया होता है ना, उसको हम लोग क्या करते हैं, एक को ट्रांसपेरेंट रखते हैं, दूसरे वाले को ओपेक। जैसे यहाँ पे ये व्हाइट वाला ट्रांसपेरेंट को इंडिकेट कर रहा है, ब्लैक वाला ओपेक को। तो पहला है ट्रांसपेरेंट, उसके बाद opaque, then transparent, then opaque. ये जो पूरा अल्टरनेट जोन्स होता है उसको हम लोग एक को ट्रांसपेरेंट और दूसरे को ओपेक, ऐसे हम लोग बनाते हैं। ये पूरा जो zone plate है वो convex lens की तरह बिहेव करता है। इसको हम लोग यूज करते हैं लाइट को फोकस करने में। convex lens में लाइट कैसे फोकस होता है? convex lens में लाइट फोकस होता है रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन के कारण, लेकिन zone plate में लाइट फोकस होता है यूजिंग डिफ्रैक्शन फेनोमेना। इसीलिए zone plate को हम लोग Diffraction of light में पढ़ रहे हैं, पहले नहीं पढ़ा। यहाँ पे डिफ्रैक्शन फेनोमेना यूज करके लाइट को फोकस किया जाता है। convex lens में रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन यूज होता है। सो, कभी-कभी क्वेश्चंस आते हैं कि write down the difference between convex lens and zone plate. आपको ये सारे पॉइंट्स को याद रखना पड़ेगा। अब इसके डिटेल्स को देखते हैं, ये कैसे लाइट को फोकस कर रहा है और क्यों इसको बोल रहे हैं कि ये convex lens की तरह है। उसको समझने के लिए इसका प्रिंसिपल ऑफ ऑपरेशन क्या है। पहले एक प्लेन लेते हैं, जिस प्लेन को हम लोग zone plate में कन्वर्ट करेंगे। तो ये रहा हमारा प्लेन। चूंकि हम लोग साइड व्यू देख रहे हैं तो प्लेन हमें कैसा दिखेगा, एक लाइन की तरह दिखेगा। और ये जो प्लेन है वो परपेंडिकुलर टू स्क्रीन है। ओके, इसको हम लोग नाम दे देते हैं पी।
अब हमारे पास जो हमारा सोर्स है वो पॉइंट एस के पास है और पॉइंट ओ के पास हम ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं। ओके, अब यहाँ से मार्क कर लेते हैं U and V। U हो गया सोर्स का distance from the zone plate, from this plane, और V हो गया पॉइंट ऑफ ऑब्जर्वेशन का डिस्टेंस, राइट। नेक्स्ट हमें करना क्या है, हमें इस प्लेन पे एक सर्कल बनाना है। ओके, अब सर्कल का एक सरकमफ्रेंस पे एक पॉइंट ले लेते हैं M1। उस पॉइंट को अगर हम सोर्स से ज्वाइन कर देंगे बाय अ लाइन तो वो लाइन हो जाएगा SM1, और ऑब्जर्वेशन वाले पॉइंट से अगर जोड़ देंगे तो वो हो जाएगा M1O, right. और ये एक पॉइंट है उस सर्कल पे जो हमने ड्रॉ किया है P को सेंटर मान के। अब चूंकि P को सेंटर मान के अगर सर्कल ड्रॉ करेंगे तो वो प्लेन पे है तो हमें एक पॉइंट ही दिखेगा ना। तो इसको हम लोग अभी देखेंगे, एक और डिफरेंट एंगल्स में देखेंगे, वहां पे ये पूरा क्लियर हो जाएगा कि M1 जो है वो एक पॉइंट है जो सर्कल हमने ड्रॉ किया है keeping P as our centre. Okay, दूसरा इसका रेडियस कैसा लेंगे इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। सिमिलरली एक दूसरा सर्कल ड्रॉ करेंगे जिसके सरकमफ्रेंस पे एक पॉइंट होगा M2, तो M2 से इसको ज्वाइन कर दीजिए, M2 से O को ज्वाइन कर दीजिए। सिमिलरली एक तीसरा सर्कल लेते हैं M3। ऐसे करते करते जितना पॉसिबल है उतने सारे सर्कल बनाएंगे। लेट से कि M M, M number of circle हमने बनाया, तो हम लोग कर लेंगे एम एम, एक पॉइंट ले लेंगे उस सर्कल के सरकमफ्रेंस पे। नेक्स्ट करना क्या है, जैसा कि मैंने बताया है अल्टरनेट जोन को ट्रांसपेरेंट एंड ओपेक रखना है। तो अगर हम ये पी एम वन को ट्रांसपेरेंट रखेंगे तो एम वन एम टू के बीच के रीजन को हमने ओपेक करना पड़ेगा, एम टू एम थ्री वाले रीजन को ट्रांसपेरेंट करेंगे, एम थ्री एम फोर वाले को ओपेक करेंगे एंड सो ऑन। ऐसे हम लोग इसको रिपीट करते जाएंगे, राइट। इसको समझने के लिए बस ये वाला एंगल देख लीजिए। ये रहा हमारा पॉइंट P, ये रहा हमारा सोर्स का पोजीशन, ये रहा पॉइंट ऑफ ऑब्जर्वेशन। अब हम लोग प्लेन को ऊपर से देख रहे हैं, राइट। तो ये रहा हमारा सेंटर पॉइंट P, और ये हमने एक सर्कल ड्रॉ किया जिसका जो पहला पॉइंट था M1, और हमने क्या किया था, इस M1 को S से जोड़ा था। सिमिलरली ये वाला पॉइंट है M2, ये वाला पॉइंट है M3, ऐसा करते जाएंगे। तो हमने zone plate बना लिया, लेकिन हमने बात किया था कि इनका जो रेडियस है वो प्रोपोर्शनल टू क्या होगा, कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर। तो देखते हैं क्यों हो रहा है वैसा। अगर वैसा नहीं करेंगे तो आप कोई भी रैंडम सर्कल ड्रॉ करके zone plate नहीं बना सकते, राइट। तो चलिए उसके प्रिंसिपल को देखते हैं। हमें करना क्या है, हमने बताया कि ये जो zone plate है उसका ऑपरेशन डिपेंड करता है Fresnel's theory of half period zone, यानी ये जो सर्कल्स हम बना रहे हैं वो बिहेव करना चाहिए ना हाफ पीरियड जोन की तरह।
और half period zone का कंसेप्ट क्या था? पाथ डिफरेंस बिटवीन लाइट क्या होना चाहिए? लैम्डा बाई टू, राइट। अगर path difference lambda by two होगा तो फेज डिफरेंस पाई होगा, अपोजिट फेज, और lambda by two path difference होता है, इसीलिए इसको हम लोग half period zone बोलते हैं, क्योंकि एक कंप्लीट पीरियड में कितना वेव ट्रेवल करता है? लैम्डा डिस्टेंस, तो लैम्डा बाई टू क्या हो गया? हाफ वेवलेंथ, तो यानी half period zone. ओके, अब half period zone create करना है, इसका मतलब ये जो लाइट एस से स्टार्ट हो रही है through this line S M one और फिर एम वन ओ, इसका और जो एस पी ओ वाला जो लाइन है इनके बीच में कितना का डिफरेंस होना चाहिए? पाई बाई टू का। S M one plus M one O minus S O, ये होना चाहिए pi by two. Similarly next वाला S M two M two O की बात करेंगे, वो वाले लाइन में जो हमारा पाथ डिफरेंस होना चाहिए वो two times lambda by two. Similarly तीसरे वाले सर्कल के केस में three times lambda by two, ऐसे करते जाएंगे। और एम एथ वाले सर्कल के लिए हमारे पास आएगा S M M plus M M O minus S O is equals to M times lambda by two, right. इससे क्या हुआ, इससे हम इंश्योर कर लिए कि ये जो लाइट वेव ट्रैवल कर रही है वो हर जोन में क्या है, path difference lambda by two है। इसका मतलब हर अल्टरनेट जोन में जो फेज ऑफ लाइट होगा वो क्या होगा, अपोजिट फेज होगा। ओके, अब ये जो एरिया है, जो सर्कल बना है पी एम वन रेडियस लेके, वो है फर्स्ट half period zone. और एनुलर रीजन बिटवीन जो सर्कल जिसका पहले का रेडियस पी एम वन है और दूसरे का रेडियस पी एम टू है, उनके बीच में जो एनुलर स्पेस है वो सेकेंड half period zone हो जाएगा। सिमिलरली उसके बाद वाला third half period zone and so on. अब इंपॉर्टेंट क्या है, अगर हम zone plate बना रहे हैं तो हमें रेडियस पता होना चाहिए ना, तो नेक्स्ट हमें कैलकुलेट करना है रेडियस। सपोज कीजिए कि जो एम एच सर्कल था उसका रेडियस था पी एम एम, जिसको हम लोग आर एम बोल लेते हैं। तो अगर ये वाला को आप फोकस कीजिए एस एम एम और पी, यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं पाइथागोरस लॉ से एस एम एम का whole square is equal to U square plus R M whole square, right. यहाँ से आर एम क्या है, R M much much less than U है ना, क्योंकि आर एम है radius of M H circle और हमारा यू है सोर्स का डिस्टेंस, सोर्स का डिस्टेंस ऑलवेज ग्रेटर होगा, मच मच ग्रेटर है, यानी यहाँ से you square common ले लेंगे और यहाँ से जो स्क्वायर है उसको इधर ट्रांसफर करेंगे तो स्क्वायर रूट हो जाएगा और बाइनोमियल एक्सपेंशन करके हम लोग लिख सकते हैं S M is equal to U times one plus R M whole square upon two U square where R M is much much less than U. अगर ये कंडीशन नहीं होता तो यहाँ पे और भी हायर ऑर्डर टर्म्स आते जिसको हमने नेग्लेक्ट कर दिया है। सिमिलरली अगर हम इधर वाले ट्रायंगल को फोकस करेंगे ओ एम एम पी को, यहां से हम लोग लिखेंगे O M M is equal to V times one plus R M whole square upon two V square. यहाँ पे भी सेम कंडीशन लिया है, R M is much much less than V.
ओके, नेक्स्ट हम क्या करेंगे, हमने एक कंडीशन देखा ना, S M M plus M M O minus S O is equals to M times lambda by two. हम ये वाले रिलेशन को यूज करेंगे और यहाँ पे एस एम की वैल्यू बैठाएंगे, एम एम ओ की वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे, एस ओ की वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे। तो जब हम ये वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे तो ये कुछ ऐसा दिखेगा। यहाँ से इसको सिंपली हम लोग सिंप्लीफाइड कर सकते हैं और सिंप्लीफाइड करने के बाद हमें मिलेगा आर एम का whole square is equals to U V upon U plus V M lambda. यहाँ पे लैम्डा क्या है, कांस्टेंट है, यू क्या है, कांस्टेंट है, because source का पोजीशन फिक्स्ड हो गया। वी हमारे ऊपर डिपेंड कर रहा है, हम कहाँ ऑब्जर्व कर रहे हैं, सो वी भी फिक्स्ड हो गया। ऐसे केस में आर एम क्या हो जाएगा, R M will be proportional to root M. इसीलिए हम लोग बोलेंगे कि radii of half period zones are proportional to square root of all consecutive natural number. अगर हम लोग ये प्रिंसिपल फॉलो करेंगे तभी ये होगा कि हाफ पीरियड जोन का कंसेप्ट। क्यों? क्योंकि हमने ये डेरिवेशन कैसे किया, हमने पहले ही एज्यूम कर लिया था कि जो पाथ का डिफरेंस है वो लैम्डा बाई टू का है। अगर लैम्डा बाई टू का पाथ डिफरेंस होगा तो ये वाला रिलेशन पे हम लोग पहुंच रहे हैं। इसका मतलब अगर हम लोग हाफ पीरियड जोन वाले कंसेप्ट को यूज करेंगे तो ही ये क्या होगा, प्रोपोर्शनल टू रूट एम। अगर हम लोग इसको फॉलो नहीं करेंगे, कोई भी रैंडम सर्कल बनाएंगे तो हमारा, अगर हम इसको रिवर्स करके सोचें, अगर हम लोग कोई भी रैंडम सर्कल ड्रॉ करते हैं जिसका रेडियस हमें नहीं पता क्या रिलेशन होगा, उस केस में वो लैम्डा बाई टू का पाथ डिफरेंस नहीं आएगा। ओके, ये वाले रिलेशन को याद रखिएगा, इसको हम लोग अभी जस्ट यूज करेंगे थोड़े देर में, या फिर ये वाले रिलेशन को भी अभी जस्ट यूज करेंगे। नेक्स्ट क्या है, एरिया निकाल लेते हैं, area of M H zone. हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि area of half period zone क्या होता है, अप्रोक्सीमेटली कांस्टेंट होता है, उसको हम लोग यहाँ से भी देख सकते हैं। Area of M H zone क्या होगा, pi R M square minus pi R M minus one का square. Area of bigger circle minus area of smaller circle. यहाँ पे अगर हम आर एम की वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे हमें कुछ ऐसा रिलेशन मिलेगा जो कि होता है कांस्टेंट। पाई कांस्टेंट है, you constant है, वी कांस्टेंट है, लैम्डा कांस्टेंट है, that means area is constant. So half period zone वाले कंसेप्ट को भी सेटिस्फाई कर रहा है। हमने देखा था for half period zone area of any half period zone is approximately constant. Next, अब हम लोग एक काम करते हैं, हमें क्या करना है, हमें एम्पलीट्यूड कैलकुलेट करना है ना, एट the जिस पॉइंट पे हम ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं उस पॉइंट पे कितना एम्पलीट्यूड ऑफ लाइट आ रहा है। एज्यूम कर लेते हैं कि पहले वाला जो हाफ पीरियड जोन है वहां से एम्पलीट्यूड आ रहा है ए वन, दूसरे वाले से ए टू, तीसरे वाले से ए थ्री, ऐसे करके हम लोग एम वाले से ए एम। ओके, चूंकि ये सारे हाफ पीरियड जोन है तो जो भी अल्टरनेट जोन है उसका फेज क्या है, अपोजिट है। तो अगर पहले वाले से ए वन आ रहा है और दूसरे वाले से ए टू आ रहा है तो उनके बीच में एक फेज डिफरेंस होगा। अगर ए वन पॉजिटिव होगा तो ए टू क्या होगा, नेगेटिव, क्योंकि अपोजिट फेज में है ना, क्योंकि वो लोग सेपरेटेड हैं by a distance lambda by two.
So total amplitude at observation point क्या हो जाएगा, A one minus A two plus A three minus A four dot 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 ऐसे लिखते जाएंगे। अगेन ये जब zone plate बनाए थे तो हमने क्या किया था, अल्टरनेट जोन को ओपेक कर दिया था ना। अगर हम लोग इवन वाले को ओपेक करते हैं तो क्या होगा, light coming from second, fourth, six, ये सारे जोन से अब कोई लाइट ही नहीं आएगा क्योंकि वो ओपेक हो गए हैं, वहां से लाइट पास ही नहीं कर सकता। Therefore A two will be zero, A four will be zero, A six will be zero, so R is equals to this. अब यहाँ पे पिछले वीडियो से याद कीजिए, जब सारे zone plate से लाइट आते हैं तो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड होता है ए वन अपॉन टू, पहले वाले हाफ पीरियड जोन का एम्पलीट्यूड डिवाइडेड बाई टू, जो कि बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी होती है compare to this. Therefore zone plate में क्या हुआ, इंटेंसिटी बहुत बढ़ जाएगी, राइट। सिमिलरली अगर हम लोग ऑड वाले को बंद करते हैं तो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड हो जाएगा A two, A four, A six dot dot dot. Therefore हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि ड्यू टू दिस, जहाँ पे हमने अरेंजमेंट किया था कि वो alternate zone opaque and transparent होगा, उसके वजह से रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड है वो कई गुना बढ़ चुका है, राइट, कई गुना बढ़ चुका है। Resultant disturbance at point O many times greater than that of due to wavelet from all zone. अगर हम सारे जोन से लाइट को पास करवाते हैं, हमको आर के एक्सप्रेशन से भी पता है, अगर हम लोग टोटल कैलकुलेट करेंगे तो जितना आएगा नेगेटिव वाले को हटा देंगे तो क्या होगा, कई गुना बढ़ जाएगा। और कई गुना लाइट बढ़ जाने का मतलब क्या होता है, इंटेंसिटी बहुत बढ़ जाना, यानी मैक्सिमम इंटेंसिटी। और मैक्सिमम इंटेंसिटी कहाँ होती है, फोकस पे। Thus light from S will be focused at O. जो S से लाइट चली है वो O पॉइंट पे फोकस्ड हो जाएगी। अब वहां से हम लोग उस रेडियस वाले एक्सप्रेशन को थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे तो वहां से लिख सकते हैं one upon U plus one upon V is equal to one upon F M, where F M is R M whole square upon M lambda. और ये देखिए ये एक्सप्रेशन कैसा लग रहा है, ये लग रहा है ना equation of a convex lens. वहां पे ऐसा ही था, one upon U plus one upon V is equal to one upon F. F जो था वो focal length of convex lens. तो यहाँ पे क्या हो गया, एफ एम हो गया focal length of this given zone plate, right. और फोकल लेंथ हो जाएगा R M whole square upon M lambda. So R M है रेडियस ऑफ जो सबसे आउटर मोस्ट सर्कल है हमारे zone plate पे, वो कैलकुलेट कर सकते हैं। लैम्डा नोन है, एम अगर नोन होगा तो आप एफ एम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो वो zone plate कहाँ पे लाइट को फोकस करेगा आप ये वाले एक्सप्रेशन से निकाल सकते हैं, फिर उस हिसाब से अपने zone plate को यूज कर सकते हैं। यहाँ पे एक और डिफरेंस है, convex lens और zone plate के बीच में एक डिफरेंस है। पहला तो डिफरेंस हमने देख लिया कि convex lens है वो रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन को यूज करता है, zone plate है वो Diffraction of light को यूज करता है। यहाँ पे एक और डिफरेंस है मल्टीपल फोकस।
convex lens में एक ही फोकस होता है, बट zone plate में मल्टीपल फोकस होता है। मल्टीपल फोकस, इसके कंसेप्ट को देखते हैं। ये जो अभी हमने फोकस को निकाला ना, वो सबसे ब्राइटेस्ट फोकस है। इसके अलावा भी और भी फोकस्ड होंगे जहां पे लाइट की इंटेंसिटी ब्राइटेस्ट फोकस से तो कम होगी, बट उसके आजू बाजू के हिसाब से वहां पे वो फोकस्ड होगी। ये होगा ब्राइटेस्ट फोकस, और जो अदर फोकी होंगे ना उनकी इंटेंसिटी डिक्रीजिंग ऑर्डर में होगी। एक का एफ वन अपॉन थ्री होगा, दूसरे का एफ वन अपॉन फाइव होगा। मतलब पहले वाले में जितना इंटेंसिटी था दूसरे वाले में उसका वन थर्ड हो जाएगा। फिर उसके बाद एक और फोकस को आप जब नोटिस करेंगे वहां पे मैक्सिमम वाले से फिफ्थ इंटेंसिटी हो जाएगी। इंटेंसिटी जो होगी वो रिड्यूसिंग ऑर्डर में होगी। कैसे, सिंपली देखते हैं। Area of half period zone क्या होता है? Area of half period zone, ये जो हाफ पीरियड जोन हमने डिफाइन किया था वो एक पॉइंट ऑफ ऑब्जर्वेशन के रिस्पेक्ट में था, राइट। सो वो पॉइंट ऑफ ऑब्जर्वेशन जितना नियरर होगा आपके zone plate से, वो उस केस में area of half period zone उतना ही छोटा होगा। मतलब हम लोग बोल सकते हैं कि area of each zone diminishes as point nearer to zone are considered. पहले वाले वीडियो में भी देखा था कि हमने जो हाफ पीरियड जोन बनाया था वो पॉइंट ऑफ ऑब्जर्वेशन पे डिपेंड करता है। पॉइंट ऑफ ऑब्जर्वेशन जैसे ही क्लोज आएगा, उस पॉइंट ऑफ ऑब्जर्वेशन के रिस्पेक्ट में जो हम लोग हाफ पीरियड जोन बनाएंगे उसकी एरिया पहले वाले के कंपेयर में कम होगी, राइट। अब यहाँ पे देखते हैं, ये तो हमने क्या किया, हमने तो zone plate बना लिया पहले ही विथ रिस्पेक्ट टू ओ, इसका फोकस भी हमें पता चल चुका है, यानी ये तो डिवाइस है, अब हम इसको अल्टर नहीं कर सकते। और हमें पता है कि ओ पॉइंट पे फोकस है जो डिवाइस हमें दिया गया है। एस पॉइंट से लाइट चली और ओ पॉइंट पे फोकस्ड हो गई, ओके। उस केस में हम लोग बोलेंगे कि पहले वाला था हमारा फर्स्ट हाफ पीरियड जोन, दूसरा वाला सेकेंड हाफ पीरियड जोन जिसको हमने ओपेक कर दिया है, तीसरा वाला थर्ड हाफ पीरियड जोन और ओपेक। अब आप सिंपली ऐसे कीजिए, ओ पॉइंट से थोड़ा सा zone plate की तरफ मूव कीजिए। सो जैसे ही थोड़ा सा मूव करेंगे तो जो पॉइंट पे पहुंचेंगे उस पॉइंट के रिस्पेक्ट में हमारा क्या हो जाएगा, एरिया तो रिड्यूस हो जाएगा ना हाफ पीरियड जोन का। यानी ये जो पहला वाला ट्रांसपेरेंट रीजन है इसमें फर्स्ट हाफ पीरियड जोन भी आ जाएगा with respect to new point, और सेकेंड हाफ पीरियड जोन का भी कुछ हिस्सा आ जाएगा। क्यों? क्योंकि हाफ पीरियड जोन जहां पे पहला खत्म होगा वहीं से दूसरा शुरू हो जाएगा। सो अगर एरिया रिड्यूस हो गया तो मान लीजिए इतने छोटे एरिया में पहला वाला है तो यहाँ पे दूसरा वाला भी तो आ जाएगा, और दूसरा वाला के फेस क्या होता है, अपोजिट होता है, तो वो इंटेंसिटी को रिड्यूस करने लगेगा। सिमिलरली सारे ट्रांसपेरेंट जोन में होने लगेगा। तो जब भी हम ओ से जब लेफ्ट की तरफ मूव करेंगे तो जैसे जैसे उसमें दूसरे वाले हाफ पीरियड जोन की प्रभाव बढ़ते जाएगा वैसे वैसे इंटेंसिटी कम होती जाएगी, और ऐसे ऐसे कम होती जा रही है। अब मान लीजिए एक ऐसा पॉइंट आ गया जहां पे पहला हाफ पीरियड जोन और दूसरा हाफ पीरियड जोन दोनों इसी में फिट हो गए, अगर मान लीजिए इसमें दोनों हाफ पीरियड जोन फिट हो गए C one and C two, तो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड हो जाएगा C one minus C two almost zero, यानी इंटेंसिटी हो गई मिनिमम। फिर जैसे जैसे बढ़ना शुरू करेंगे फिर क्या होगा, तीसरा हाफ पीरियड जोन इसमें आने लगेगा और तीसरा हाफ पीरियड जोन एक पॉजिटिव साइन के साथ आएगा, इसका मतलब इंटेंसिटी फिर बढ़ने लगेगी। और जब हम एक पर्टिकुलर पॉइंट पे पहुंचेंगे जहां पे तीनों हाफ पीरियड जोन इसमें आ गए, जिसका एम्पलीट्यूड है B one, B two and B three, उस केस में ये वाला ट्रांसपेरेंट रीजन में होगा B one minus B two plus B three, B one और बी टू ऑलमोस्ट सेम होंगे तो अगर वो कैंसिल कर देंगे तो बी थ्री का प्रभाव तो बच ही जाएगा, यानी इस पॉइंट पे फिर हमें मैक्सिमा मिलेगा। तो पहले मैक्सिमम था, फिर रिड्यूस हुआ ऑलमोस्ट जीरो, फिर मैक्सिमम होते होते ओ प्राइम पॉइंट पे मैक्सिमा आ गया। अब इसमें पहले ओ पॉइंट में यहाँ पे एक हाफ पीरियड जोन था, ओ प्राइम पॉइंट में यहाँ पे तीन हाफ पीरियड जोन है, जिसमें दो आपस में कैंसिल आउट हो जा रहे हैं, एक बच जा रहा है, यानी यहाँ का एम्पलीट्यूड तीन हिस्सों में बट गया और तीन हिस्से में दो हिस्से कैंसिल हो गए तो एक हिस्सा बचा है, यानी वन थर्ड हिस्सा बचा ना। देयरफॉर यहाँ पे जो इंटेंसिटी होगी वो one third of maximum brightest focus के हिसाब से वन थर्ड होगी। सिमिलरली और अगर आप इधर मूव करेंगे लेफ्ट के साइड तो फिर चौथा आने लगेगा, धीरे धीरे वो रिड्यूस करेगा, फिर ऑलमोस्ट जीरो होगा, फिर बढ़ना शुरू होगा, और कब मैक्सिमम हो जाएगा, जब इसमें पांच आ जाएंगे। पांच आएंगे तो चार आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, पांचवा बच जाएगा, यानी इंटेंसिटी वन फिफ्थ। इसीलिए जब भी हम zone plate की बात करते हैं तो उसमें मल्टीपल फोकस होते हैं, जिसमें ब्राइटेस्ट फोकस तो ऑलरेडी डिसाइडेड है ये वाले फॉर्मूला से। उसके बाद जैसे जैसे हम zone plate के पास वाले पॉइंट को कंसीडर करते जाएंगे वैसे वैसे हमारा अदर फोकस भी आते जाएगा। ओके, अब नेक्स्ट है zone plate बनाएंगे कैसे। सिंपल है, आप एक ट्रांसपेरेंट कोई भी मटेरियल ले लीजिए, ग्लास ले लीजिए, ट्रांसपेरेंट ग्लास, उसके ऊपर सर्कल्स बनाइए और सर्कल्स ऐसा बनाएंगे जैसा कि उनका जो रेडियस होगा वो proportional to square root of consecutive natural numbers होगा। ओके, उसके बाद अल्टरनेट जोन को ओपेक कर दीजिए, या फिर आप पहले ही एक पेपर पे ड्रॉ कर लीजिए कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स और ग्लास पे पेस्ट कर दीजिए, फिर अल्टरनेट जोन को ओपेक एंड ट्रांसपेरेंट कर दीजिए। एकदम सिंपल वे में हम लोग zone plate बना सकते हैं। आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलेंगे अगले वीडियो में जहां पे फ्रेनल हाफ पीरियड जोन को यूज करके और भी डिफ्रैक्शन पैटर्न को देखने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं आपसे। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें। Thank you.